प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है बी.ए. पार्ट सेकंड की भूगोल प्रायोगिक कक्षा में। मैं डॉक्टर वेद प्रकाश यादव, सह आचार्य भूगोल विभाग, बाबू शोभाराम राजकीय कला महाविद्यालय अलवर, आपका स्वागत करता हूँ। आज का जो हमारा व्याख्यान है वह द्विविम आरेख से संबंधित है और द्विविम आरेख के अंतर्गत आज जो हम अध्ययन करने वाले हैं, जो व्याख्यान देने वाले हैं आपके अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग, वह है Ring Diagram. हिंदी में हम इसे कहेंगे वलय आरेख। जैसा आप नाम से देख रहे हैं, Ring Diagram एक ऐसा आरेख है जिसमें आरेख की जो शक्ल है वो रिंग जैसी होती है, अंगूठी जैसी होती है। अंगूठी की शेप आप देखते हैं वृत्ताकार होती है, तो ये वृत्त आरेख ही है मूलतः। उस वृत्त आरेख को इस प्रकार से अरेंज किया जाता है कि वो एक अंगूठी की शक्ल में दिखाई देने लगता है। तो यह जो वलय आरेख है, इस वलय आरेख में हम जो दिए गए पदमूल्य हैं उन पद मूल्यों को प्रदर्शित करने के लिए वृत्त का इस्तेमाल करते हैं, वृत्त का उपयोग करते हैं। आप जानते हैं वृत्त द्विविमीय आकृति है और वृत्त में क्षेत्रफल के द्वारा हम किसी पदमूल्य को आसानी से प्रकट कर सकते हैं। इस कारण से वृत्त का जो रचना है और वृत्त की जो विशेषता है उसको ध्यान में रखते हुए हम जो दिए गए हमारे जो पदमूल्य हैं उन पद मूल्यों के लिए वृत्त का अर्धव्यास निकालते हैं, क्योंकि वृत्त का प्रत्येक वृत्त का जो अर्धव्यास है वो संबंधित पदमूल्य के वर्गमूल के अनुपात में होता है। इस आरेख में पदमूल्य जो होते हैं उन पदमूल्यों के वर्गमूल निकाल करके उन वर्गमूलों के अनुपात में हमारे वृत्त के अर्धव्यास की गणना हम करते हैं। हमारे पास जो दिए हुए पदमूल्य हैं उनके वर्गमूलों की गणना करते हैं और वर्गमूलों की गणना के बाद हम ये देखते हैं कि हमारा जो न्यूनतम या अधिकतम जो वैल्यू वाली संख्या है, न्यूनतम या अधिकतम वैल्यू की संख्या को लेकर के हम उसके लिए कोई एक अर्धव्यास मान लेते हैं। उस अर्धव्यास को मान लेने के बाद हम शेष जो पदमूल्य हैं, उन शेष पदमूल्यों के जो अर्धव्यास हैं, उनकी गणना हम करते हैं। और अर्धव्यास जो हमारे पास आए हैं, उन अर्धव्यासों को लेकर हम विभिन्न वृत्तों की रचनाएँ करते हैं और उन वृत्तों की रचनाएँ हम दो तरीके से कर सकते हैं Ring Diagram बनाने के लिए। एक हम संकेंद्रीय वृत्त खींच सकते हैं, जिनमें सभी वृत्तों का केंद्र एक होता है। संकेंद्रीय वृत्त के रूप में भी हम इस आरेख को बना सकते हैं और दूसरा हम एक दूसरे के भीतर वृत्त की परिधि के किसी एक उभयनिष्ठ बिंदु पर स्पर्श करते हुए वृत्तों की रचना भी हम कर सकते हैं। इन वृत्तों से जो बनने वाला आरेख है, वो बिल्कुल एक रिंग की तरह दिखाई देता है। इसी कारण से इसे हम Ring Diagram कहते हैं। तो मैं एक बार फिर से आपको इस बात को रिपीट करूँ कि हमारे पास जो दिए हुए पद मूल्य हैं, पहले उन पदमूल्यों का हम वर्गमूल निकालेंगे। वर्गमूल निकालने के बाद हम जो हमारे पास वर्गमूल आए हैं, उनमें से न्यूनतम अथवा अधिकतम जो हमारी सुविधा हो, उस संख्या के लिए, उस वर्गमूल के लिए, उस पदमूल्य के लिए हम एक वृत्त का अर्धव्यास मान लेंगे। ये वृत्त का अर्धव्यास मानना हमारे ऊपर है कि हम वृत्त का अर्धव्यास कितना मानते हैं। और ये वृत्त का अर्धव्यास मानने के बाद उसी अनुपात में हम दूसरे पदमूल्यों के लिए वृत्तों के अर्धव्यासों की गणना करते हैं और सभी दिए गए पदमूल्यों के वृत्तों के अर्धव्यासों की गणना कर लेने के बाद हम आरोही क्रम में अथवा अवरोही क्रम में उन सारे आंकड़ों को जमा लेते हैं, या तो हम पहले ही इसी क्रम में जमा लेते हैं। बेहतर तो यही है कि हम आंकड़ों को पहले आरोही अथवा अवरोही क्रम में जमा लें और उसके बाद जो हमारे वृत्तों के अर्धव्यास आएँगे वह भी उन्हीं क्रम में आएँगे और उस क्रम के आधार पर हम दोनों ही तरीके से आरेख की रचना कर सकते हैं। पहले हम विभिन्न अर्धव्यास लेकर के संकेंद्रीय वृत्त बना सकते हैं और उन संकेंद्रीय वृत्तों में हम अलग अलग शेड देकर के संबंधित जो वर्ग विशेष में दर्शाई गई जानकारी है, दर्शाए गए तथ्य हैं, उनको हम संकेत के रूप में लिख सकते हैं। वही शेड हम संकेत में भर देंगे जो शेड हमने डायग्राम में भरी है। या ये कहें कि संकेत में जो निर्धारित शेड है, वही संबंधित वृत्त में हम भर देंगे, जिससे स्पष्ट हो जाए कि अमुक वृत्त के अंतर्गत अमुक तथ्य का प्रदर्शन किया गया है। तो एक संकेंद्रीय वृत्तों के रूप में और दूसरा वृत्त की परिधि के एक उभयनिष्ठ बिंदु पर स्पर्श करते हुए वृत्त हम खींच सकते हैं और जो वृत्त की परिधि पर स्पर्श करते हुए, जो एक उभयनिष्ठ बिंदु पर स्पर्श करते हुए जब वृत्त हम खींचेंगे तो भी हमारा जो डायग्राम बनेगा वो Ring Diagram ही कहलाएगा। तो इस आधार पर हम वृत्तों की रचना कर सकते हैं। हम जब एक उभयनिष्ठ बिंदु के ऊपर वृत्त बनाते हैं तो उस वृत्त को बनाने की एक टेक्निक है। मान लीजिए हमने सबसे पहले एक सबसे छोटा वृत्त बनाया, तो एक हम एक बिंदु लेकर के उस पर एक लंबवत रेखा हम खींच लेते हैं। सबसे पहले जो हमारा जो उभयनिष्ठ बिंदु है वहाँ से उस सबसे छोटे वृत्त का अर्धव्यास लेकर के हम एक निशान कायम करते हैं उस रेखाखंड पर, और वह जो निशान है अर्धव्यास का वह हमारा उस वृत्त का केंद्र होगा। उस केंद्र से हम एक रिंग बना देंगे। उसके बाद जो हमारा परिधि का बिंदु जहाँ हमने लिया है उभयनिष्ठ, वहाँ से फिर जो रेखाखंड लंबवत हमने खींचा है उसके ऊपर दूसरा जो उससे बड़ा वाला वृत्त है उस वृत्त का अर्धव्यास लेकर के वहाँ निशान लगाएँगे और फिर हम दूसरा वृत्त खींच देंगे जो पहले वाले वृत्त को किसी एक बिंदु पर स्पर्श करता है। ठीक इसी प्रकार वह जो उभयनिष्ठ बिंदु है दोनों परिधियों का, जो अब तक हमने दो वृत्त बनाए हैं, उसी बिंदु से जो लंबवत रेखाखंड है उसके लिए तीसरे वृत्त का अर्धव्यास लेकर के उस रेखाखंड पर हम निशान लगाएँगे और वह वृत्त का केंद्र होगा जहाँ हमारा निशान आएगा। उस बिंदु से हम वापस तीसरा एक वृत्त संकेंद्रीय वृत्त नहीं होंगे, ये इस बात में ध्यान रखने की जरूरत है, इनका केंद्र भिन्न भिन्न होगा। तो एक ऐसा वृत्त फिर से बनाएँगे जो हमारे पूर्ववर्ती दो वृत्तों को एक उसकी परिधि के उभयनिष्ठ बिंदु पर छूता है। इस प्रकार से हम जितने हमारे लिए आवश्यक वृत्त हैं, उनकी रचना कर लेंगे और रचना करके हम हमारा जो वलय आरेख है, Ring Diagram है, उसको आसानी से बना सकते हैं। ऊपर हम हेडिंग लिख देंगे आरेख बनने के बाद। जो आंकड़ा हमारे पास आया है, उस आंकड़े को लेकर के जो हेडिंग बनता है, किस स्थान से संबंधित है, क्या उसमें हमारी विषय वस्तु है, कौन सा ईयर का डेटा हमने इस्तेमाल किया है, वो सब लिख देंगे। और नीचे हम आरेख का नाम लिख देंगे। आरेख का नाम क्या है, जैसे आरेख का नाम हमने अभी बात की है, Ring Diagram है। इंग्लिश में आप लिखते हैं तो Ring Diagram लिख देंगे, हिंदी में यदि आप लिख रहे हैं तो वलय आरेख लिखेंगे। लेकिन इस बात का आप ध्यान रखें कि या तो आप केवल अंग्रेजी का इस्तेमाल करें या आप हिंदी का इस्तेमाल करें। मिली जुली भाषा का इस्तेमाल आपका जो इम्प्रेशन है वो थोड़ा ठीक नहीं देता एग्जामिनर को, इसलिए आप किसी एक भाषा का इस्तेमाल करते हुए आप इसको हेडिंग और इसका जो आरेख का प्रकार है उसको आप लिख देंगे। साथ में जहाँ स्थान आपको मिल रहा है वहाँ संकेत सारणी अवश्य बनाएँगे, संकेत अवश्य देंगे, क्योंकि रिंग में हमने विभिन्न छायाएँ भरी हैं, शेडेड भरी हैं, उन शेडेड के क्या अर्थ हैं ये लिखने के लिए हम संकेत अवश्य देंगे। इस तरह से हमारा ये डायग्राम पूरा हो जाएगा। हम इसको एक उदाहरण से समझ सकते हैं। मान लीजिए हमारे पास विभिन्न किस्म की भूमि है, भूमि के अलग-अलग वर्ग हैं और उनका क्षेत्रफल हमें दिया हुआ है। उस क्षेत्रफल का प्रदर्शन हम इस Ring Diagram के माध्यम से करना चाहते हैं। तो हम मान लीजिए भूमि के वर्ग हमारे पास ये पाँच वर्ग हैं। एक है परती भूमि, माना कि उसका क्षेत्रफल करोड़ हेक्टेयर में दिया हुआ है दो दशमलव चार करोड़ हेक्टेयर। परती भूमि के अतिरिक्त अन्य अकृष्ट भूमि है, वह मान लीजिए तीन दशमलव तीन छह करोड़ हेक्टेयर क्षेत्रफल वाला है। कृषि के लिए अप्राप्य भूमि है, उसका क्षेत्रफल मान लीजिए तीन दशमलव नौ पाँच करोड़ हेक्टेयर में है। वन के अंतर्गत आने वाली भूमि का क्षेत्रफल छह दशमलव छह आठ करोड़ हेक्टेयर है और कृषि भूमि जो कृषि भूमि है उसका क्षेत्रफल मान लीजिए चौदह दशमलव जीरो दो करोड़ हेक्टेयर है। तो ये जो दिया गया आंकड़ा है, ये हमारा आंकड़ा पहले से आरोही क्रम में जमा हुआ है। हम इसको अब इनके वर्गमूल निकालेंगे। वर्गमूल निकालने के लिए सभी जो संख्याएँ हमारी करोड़ हेक्टेयर में क्षेत्रफल दिया है उसका वर्गमूल की हमने गणना की।
जो दो दशमलव चार जो प्रतिभूमि का क्षेत्रफल है उसका वर्गमूल एक दशमलव पाँच चार आया। प्रतिभूमि के अतिरिक्त जो अन्य कृष्ठ भूमि है तीन दशमलव तीन छह करोड़ हेक्टेयर, उसका वर्गमूल एक दशमलव आठ तीन आ गया। फिर तीन दशमलव नौ पाँच का वर्गमूल एक दशमलव नौ आठ, छह दशमलव छह आठ का वर्गमूल दो दशमलव पाँच आठ और चौदह दशमलव ज़ीरो दो जो करोड़ हेक्टेयर भूमि है उसका वर्गमूल आया तीन दशमलव सात चार। तो ये वर्गमूल की गणना आपने कर ली है। और अब मान लीजिए कि हम न्यूनतम जो हमारा वर्गमूल है उसके लिए हमने वृत्त का अर्धव्यास मान लिया है एक सेंटीमीटर। अब आप इसके सामने तो एक सेंटीमीटर लिख ही दें क्योंकि वृत्त का अर्धव्यास आपने मान लिया है। अब आपको दूसरी किसी संख्या के लिए अगर वृत्त का अर्धव्यास निकालना है, और अगर क्या निकालना है, निकालना ही पड़ेगा जब हम वलय आरेख बनाएँगे तो तो आपको दूसरा मूल्य हमारा है एक दशमलव आठ तीन। तो एक दशमलव आठ तीन के लिए जब हम अर्धव्यास निकालेंगे वृत्त का, तो इसका सूत्र हमारा होगा जो आपकी दी गई संख्या है, मतलब जिस संख्या का आप वर्गमूल वो अर्धव्यास निकालना चाहते हैं जिसके लिए, वह दी गई संख्या बटा जो हमने संख्या ली गई है जिसकी वैल्यू मानी है, वो न्यूनतम है तो उसको न्यूनतम संख्या लिख दें, यदि वो अधिकतम मानी है तो अधिकतम संख्या लिख दें। तो दी गई संख्या का वर्गमूल बटा न्यूनतम संख्या का वर्गमूल इस प्रश्न में हम ले रहे हैं, गुणा यहाँ अर्धव्यास मान था एक सेंटीमीटर तो अर्धव्यास एक सेंटीमीटर से गुणा कर दिया, तो ये वैल्यू निकल के आई एक दशमलव एक आठ सेंटीमीटर। इसी तरह से एक दशमलव नौ आठ जो वर्गमूल है उसके लिए वैल्यू निकल के आएगी एक दशमलव नौ आठ गुणा बटा सॉरी एक दशमलव पाँच चार गुणा एक, यह आ गया एक दशमलव दो आठ। अर्थात जो दी गई हुई संख्या है उसका वर्गमूल बटा न्यूनतम संख्या का वर्गमूल गुणा एक। ऐसे ही तीसरी संख्या का वर्गमूल हमारे पास है दो दशमलव पाँच आठ, तो दो दशमलव पाँच आठ भाग दिया एक दशमलव पाँच चार का गुणा एक कर दिया तो वर्गमूल आ गया एक दशमलव छह सात सेंटीमीटर। और अंतिम हमारी संख्या है तीन दशमलव सात चार बटा कर दिया एक दशमलव पाँच चार गुणा एक सेंटीमीटर बराबर दो दशमलव चार दो सेंटीमीटर। इस तरह से ये हमारे अर्धव्यास आ गए वृत्त के। तो हमने पहले संकेंद्रीय वृत्त बना रहे हैं तो एक सेंटीमीटर अर्धव्यास का कोई केंद्र लेकर के वृत्त खींचा, फिर उसी केंद्र से एक दशमलव एक आठ सेंटीमीटर, फिर उसी केंद्र से एक दशमलव दो आठ सेंटीमीटर, फिर उसी केंद्र से एक दशमलव छह सात सेंटीमीटर और दो दशमलव चार दो सेंटीमीटर की अर्धव्यास लेकर के हमने वृत्त बना लिए। यह हमारा संकेंद्रीय वलय डायग्राम हो गया, वलय आरेख हो गया। दूसरे तरीके से यदि संकेंद्रीय नहीं बनाते हैं, ऐसा आरेख, ऐसे वृत्त बनाते हैं जो एक उभयनिष्ठ बिंदु के ऊपर उनकी परिधि स्पर्श करती है तो उसके लिए मैंने बताया था कि एक रेखाखंड आपने खींच लिया, उसका एक आपने बिंदु ऐसा ले लिया जिसके ऊपर सभी वृत्तों की परिधि स्पर्श करेंगी। वहाँ से आपने पहला जो एक सेंटीमीटर है तो जो बिंदु जहाँ स्पर्श करेंगी वहाँ से एक सेंटीमीटर का उस लंबवत रेखाखंड के ऊपर निशान लगाया। उस बिंदु को केंद्र मानते हुए आपने एक रिंग बना दिया, एक वृत्त बना दिया। उसके बाद वही जो वृत्त की परिधि को स्पर्श करने वाला बिंदु है वहाँ से दूसरे वृत्त की जैसे एक दशमलव एक आठ सेंटीमीटर है तो वो आपने उस लंबवत रेखा के ऊपर नाप ले ली और दूसरा बिंदु जो कायम हुआ वो दूसरे वृत्त का केंद्र बिंदु है, वहाँ से एक दूसरा रिंग आपने लिया। इसी तरह से तीसरे वृत्त के लिए एक दशमलव दो आठ अर्धव्यास है तो उभयनिष्ठ जो बिंदु परिधि का है वहाँ से उस रेखाखंड के ऊपर एक दशमलव दो आठ सेंटीमीटर का नाप ले लेंगे और फिर से आप रिंग बना देंगे। ऐसे ही चौथा और पांचवा रिंग बन जाएगा और ये आपका Ring Diagram बन करके तैयार हो गया। तो इस तरह से हम Ring Diagram को बड़ी सरलता से बना सकते हैं। बस जो दो तरीके के Ring Diagram मैंने आपको बताए हैं, दोनों को बनाने की विधियाँ अलग हैं, उनको थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है। आप जब अभ्यास करेंगे तो निश्चित रूप से यह आपको बहुत आसान लगेगा। अभी हो सकता है कि आपको इस लेक्चर में आपको थोड़ी मुश्किल आ रही होगी समझने में, लेकिन जब आप प्रैक्टिकली ड्राइंग शीट लेकर के बैठेंगे और बताए अनुसार आप इसको करने लगेंगे तो आपकी समझ में और अधिक आसानी से आएगा। और आप, मैं ऐसी अपेक्षा रखता हूँ कि आसानी।